दोस्तों आज वीडियो में जो बात करने वाला हूँ ऐसे पांच कॉलेजेस जो बेस्ट कॉलेजेस हैं और यूनिवर्सिटी हैं जो BSc fire and industrial safety provide करती है। अगर आपका ये confusion BSc fire and industrial safety तो वो भी डाउट क्लियर, क्योंकि कहीं पे आपने देखा होगा BSc fire and safety only, कहीं पे देखा होगा BSc fire and hazard management, BSc in industrial safety and all, ऐसे आपने देखा होगा तो उससे कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं, ये डाउट भी आपका क्लियर होगा। सेकंड क्या दोस्तों, उन लोगों के लिए दोस्तों वीडियो जब पिछले वीडियो मैंने बताया था दोस्तों कि अगर जो बंदा I mean BSc किया हुआ है या बीटेक है या इंजीनियरिंग डिप्लोमा तीन साल का पॉलिटेक्निक वाला है तो वो डायरेक्ट अपना एडीएस करके कैरियर शुरू कर सकता है। लेकिन जो भाई लाइक आर्ट्स वाले हैं, कॉमर्स वाले हैं या any graduation, any graduation means like मान लो बीसीए है, तो वो एक टेक्निकल बैकग्राउंड नहीं हुआ, ट्वेल्थ वाला बंदा है और वो I mean safety field में आना चाहता है, तो दोस्तों इतना आसान नहीं है। आपको इनमें से कोई कोर्स करके आप एडीएस करके अपना कैरियर शुरू कर सकते हो, ग्रोथ के चांसेस है। लेकिन जो चांसेस बीएससी, बीटेक और इंजीनियरिंग डिप्लोमा वाले के लिए है वो आर्ट्स कॉमर्स वालों को नहीं है। ये एक फैक्ट जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ना मैं कोई इंस्टीट्यूट से बता रहा हूँ, ये बारह साल के कैरियर का है उसका निचोड़ आपको बता रहा हूँ कि प्रायोरिटी दी जाएगी उनको जो जिनके पास टेक्निकल बैकग्राउंड हो, बीएससी, बीटेक वगैरह। अब यहाँ पे सवाल है कि भाई जो कॉमर्स वाले वो क्या करें, तो कॉमर्स वाले को मैंने समझाया था, आर्ट्स वाले को समझाया था कि इनमें से कोई करके अपना कैरियर शुरू कर सकते हैं, चला सकते हैं। जो इसका ये मतलब नहीं जो ऑलरेडी जॉब में वो जॉब छोड़ के चले, ये कहने का मतलब नहीं है। कहने का मतलब है कि अगर आप अपना कैरियर को जिस लेवल पे उससे आप क्या ज़्यादा अच्छा कर सकते हो, उनके लिए ये वीडियो है। तो एक तो मैंने सदा समझाया था कि इनमें से चार डिप्लोमा करो और एडीएस करो, फिर आगे और भी बताते जाऊँगा, उसको करके भी अपने कैरियर में आप सर्वाइव कर सकते हो इस कॉम्पिटिटिव मार्केट में। सेकंड क्या है दोस्तों, अगर इनमें से आपने कर लिया या इनमें से आपको लगता है ये भी आपके लिए फिट नहीं बैठता, तो उन लोगों के लिए दोस्तों ये वीडियो ज़्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि दोस्तों बहुत सारी कॉलेजेस है और यूनिवर्सिटी है, for example like Sandip university होगा, अलगप्पा यूनिवर्सिटी होगा, गुजरात यूनिवर्सिटी, ये सब प्रोवाइड करती है बीएससी एंड इंडस्ट्रियल सेफ्टी। उसके बाद अगर मैं कॉलेज की बात करूँ तो उससे जो एफिलिएटेड कॉलेज जैसे संदीप यूनिवर्सिटी होगा, अलगप्पा, उनसे एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं, वहाँ से भी आप डायरेक्ट कॉलेज से कर सकते हो, जैसे आई ए पी एच एस हो गया, asset college of of science technology हो गया, college of safety and fire technology जैसे गुजरात में हो गया, इन सब कॉलेजेस से कर सकते हो। लेकिन इन सब का जो इंपॉर्टेंट जो मैं वीडियो बनाने का है दोस्तों वो ये है कि आपका ये डाउट क्लियर हो जाए। क्या डाउट क्लियर हो जाए कि मतलब ये एक ही है, BSc fire and industrial safety हो गया, bachelor of science BSc in fire and safety हो गया, BSc in fire and safety hazard management हो गया, BSc in fire and industrial safety. तो इसका क्या है कि ऑलमोस्ट सिलेबस जो रहेगा दोस्तों वो सेम ही रहेगा, थोड़ा सा उन्नीस बीस फर्क रहेगा तो वो अलग बात है। एक तो ये ये डाउट क्लियर होगा आपका, I hope आपका डाउट क्लियर हो गया होगा, बीएससी एंड इंडस्ट्रियल सेफ्टी एक ही है। अब दूसरा डाउट जो है दोस्तों वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से आता है दोस्तों। तो कुछ यूनिवर्सिटी जो होती है दोस्तों वो आपको ट्वेल्थ पास विथ साइंस वाले ही subject like PCM physics chemistry mathematics हो या फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, ऐसे भी आपको यूनिवर्सिटी आपको मिल जाएगा, आगे पता चलेगा उस यूनिवर्सिटी में twelfth pass with subject PCM और पीसी वाले ही बंदे को अप्लाई कर सकते हैं बीएससी एंड इंडस्ट्रियल सेफ्टी में। कुछ कॉलेज है दोस्तों जो थ्री इयर्स का, जो बीएससी थ्री इयर्स का ही होता है, तो लेटरल एंट्री टू इयर्स पर दे रहे हैं। कौन से बेस पे दोस्तों, अगर आपके पास थ्री इयर्स का डिप्लोमा है, चाहे वो मैकेनिकल में हो, चाहे वो केमिकल में हो, चाहे इलेक्ट्रिक, किसी भी फील्ड का आपके पास एनी इंजीनियरिंग डिप्लोमा है तो भी आपको टू इयर्स का लैटरल एंट्री दे करके आप दो साल का बीएससी कर सकते हो कुछ कॉलेजेस। फिर उसके बाद कुछ कॉलेज है जो तीन इयर्स का डिग्री है, जो टेन प्लस टू कोई भी स्ट्रीम हो, कोई भी स्ट्रीम से आप कर सकते हो। इन्होंने भी आई मीन ये जो कॉलेज है ये भी कॉलेज में तो जिन्होंने मेंशन किया। फिर उसके बाद कुछ कॉलेज है जो और भी स्पेसिफिक करती है, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ भी क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया मेंशन है, ए बंदा पास इन प्लस टू और it's equivalent with minimum sixty percent aggregate marks होना चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री में और ग्रुप ऑफ में एटलीस्ट पचास मार्क्स इंग्लिश में होना चाहिए। ये एक कॉलेज यूनिवर्सिटी कॉलेज का रिक्वायरमेंट है। देन वो have studied three years diploma engineering diploma, जो मैंने यहाँ बताया थ्री इयर्स का डिप्लोमा वही सेम है। Two years diploma engineering in discipline after HSC, जो एचएससी के बाद मान लो एफआर आपने महाराष्ट्र बोर्ड से किया है तो बारहवीं के बाद दो साल का होता है, तो अगर उसने वो आपने किया है are eligible to get direct में in the second year of BSc in lateral scheme. तो दोस्तों फॉर अभी मैं इसे कंफर्म नहीं करूँगा, मैं इस पर इंक्वायरी कर रहा हूँ कि मान लो अगर आपने एफ आर किया है, एफ आर के बेस में डायरेक्ट सेकेंड ईयर में आपको बीएससी में एडमिशन मिलेगा नहीं मिलेगा, इसका मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में अपडेट दूंगा। फिलहाल मैंने इसका आर एन डी नहीं किया, इसलिए मैं आपको अब कंफर्म नहीं बता रहा हूँ। तो एक ये एलिजिबिलिटी होगा। The candidate have the obtain three year diploma in industrial safety engineering eligible to get the admission in second BSc. तो दोस्तों ये सेम वही बताया जा रहा है, जैसे यहाँ पे आपने देखा होगा कि लाइक बंदा ट्वेल्थ पास हो या आपके पास थ्री इयर्स का डिप्लोमा हो या आपके पास दो इयर्स का भी डिप्लोमा हो, क्योंकि दो ट्वेल्थ के बाद अगर ट्वेल्थ साइंस किया है और उसके बेस पे अगर आप इंजीनियरिंग डिप्लोमा करना चाहते हैं तो आपको पॉलिटेक्निक आपको सिर्फ दो साल का लगेगा, तो उस बेस पे कह रहे हैं, या आपका एम एस बी टी का एफ आर है उसको भी कंसिडर करेंगे, तो उसका मैं जैसे मैंने आपको बताया नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो कि बहुत सारे हैं, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड कोई भी चलेगा, बहुत सारी कॉलेजेस ये आई मीन ऑफर दे रही है, लेकिन कुछ कॉलेज है जो स्ट्रिक्ट है, क्या है कि भाई पीसीएम और पीसीबी ही चाहिए। तो आइए हम देखते हैं कौन सा कॉलेज क्या प्रोवाइड करता है, क्या मीडियम ऑफ टीचिंग होगा, कोर्स ड्यूरेशन क्या होगा और eligibility criteria, mode of selection क्या होगा, कौन सा यूनिवर्सिटी में आपसे कर सकते हो और कौन सा यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करती है। दोस्तों मैंने बताया जैसे तीन यूनिवर्सिटी, संदीप हो गया, अलगप्पा यूनिवर्सिटी हो गया, गुजरात यूनिवर्सिटी हो गया, इन सब यूनिवर्सिटी से दोस्तों आप ईजिली कर सकते हो। अब यहाँ बात करो एलिजिबिलिटी, तो दोस्तों ये जो कॉलेज है BSc fire and industrial safety like I I P H S fire and safety college हो गया, ये जो एफिलिएटेड है दोस्तों, ये एफिलिएटेड है Alagappa university for regular full time course, तो इसका एग्रीडेशन किया गया अलगप्पा यूनिवर्सिटी से। तो अब अलगप्पा यूनिवर्सिटी से और क्या दोस्तों, इसमें आप एलिजिबिलिटी क्या रहेगा, एलिजिबिलिटी ये सेम एलिजिबिलिटी जो दिख रहा है ये अलगप्पा यूनिवर्सिटी एलिजिबिलिटी है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड कोई भी हो गया, पास्ट थ्री इयर्स का जी, और लेटरल एंट्री का भी चांसेस हैं यहाँ पे। और पैटर्न जो दोस्तों वो सेमेस्टर वाइज होगा अलगप्पा यूनिवर्सिटी से, कॉलेज कॉलेज ये है एफिलिएटेड इससे है, तो इसी से आपको दोस्तों सर्टिफिकेट जो मिलेगा दोस्तों, जैसे यहाँ इन्होंने मेंशन किया था university examination when will I get certificate, तो सर्टिफिकेशन जो मिलेगा दोस्तों कॉलेज तो ये होगा, लेकिन सर्टिफिकेशन जो आपको मिलेगा इस यूनिवर्सिटी से मिलेगा और ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। अब है कहाँ पे दोस्तों ये, तो यहाँ पे दो ब्रांच है, एक चेन्नई कैंपस है दोस्तों यहाँ जहाँ से आप देख सकते हो, दूसरा जो है दोस्तों वो है पुडुकोट्टाई कैंपस। तो दो दोस्तों से जैसे मैंने रिसर्च किया दोस्तों, ये पुडुकोट्टाई कैंपस जो है वो ज़्यादा बेटर है in comparison to Chennai campus. तो अब उसका मुझे प्रैक्टिकल या पर्सनल एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन जो यहाँ से पढ़ा वो बोलते हैं कि पुडुकोट्टाई ज़्यादा बेटर है in comparison to Chennai campus. तो ये हो गया आई ए पी एच एस की बात कर रहा हूँ। सेमेस्टर वाइज ऐसा I mean fees वगैरह मेरे ख्याल से तीन से चार लाख के बीच में होगा फीस। उसके बाद दोस्तों दूसरा जो है अलगप्पा यूनिवर्सिटी एक और कॉलेज है दोस्तों, वो कॉलेज है दोस्तों वो है asset college of science and technology Chennai और कोयम्बटूर दोस्तों। तो ये भी अलगप्पा यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड है। और इसकी बात करूँ दोस्तों तो ये जब ये अलगप्पा यूनिवर्सिटी है तो इसके लिए जो रिक्वायरमेंट है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो सेम है, यही है। और कॉलेज की बात करूँ तो कैंपस की, तो चेन्नई कैंपस का ये एड्रेस रहा और उसके बाद तमिलनाडु जो एडमिनिस्ट्रेशन जो है asset city campus Chennai Tamil Nadu ये वाला एड्रेस रहा। तो इनसे भी आप गूगल में भी जाकर के भी आप इसका पूरा डिटेल वगैरह निकाल सकते हो एडमिशन लेने से पहले, और भी आर एन डी वगैरह कर सकते हो। मैंने सिर्फ एक रास्ता देखा है दोस्तों, एट the end आपको खुद से मेहनत करना, खुद से रिसर्च करना है। जो जो डाउट वगैरह वो मैं आपको डाउट क्लियर कर रहा हूँ ताकि आप कहीं फेक जगह जाके नहीं फंसे और अपना कैरियर नुकसान होने से आप बचा सके। दोस्तों आपको अगर कुछ करना है तो आप खुद से पहले आपको I mean research करना रहेगा, सिर्फ देख करके आपको रिएक्ट नहीं करना है, आपको एक्ट भी करना है, आपका दिमाग वगैरह यूज़ करना है कि आप वो सही यूज़ कर रहे कि नहीं करो, क्योंकि कोई वीडियो।